नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में। तो आइए अब बात करें सिंह संक्रांति की। सूर्य के सिंह राशि में गोचर के समय को ही सिंह संक्रांति के नाम से या उस दिन को सिंह संक्रांति के नाम से जाना जाता है। सूर्य संक्रांति के दिन को शुभ माना जाता है, इसलिए इस दिन श्रद्धालु जो पवित्र नदियों में या सरोवर में स्नान करते हैं, दान पुण्य करते हैं। इस संक्रांति में घी के सेवन का विशेष महत्व है। दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में सिंह संक्रांति को सिंह संक्रमण भी कहा जाता है। संक्रांति पूजन, संक्रांति के दिन को सभी बड़े पर्व के रूप में मनाते आए हैं। सिंह संक्रांति के दिन भगवान विष्णु, सूर्यदेव और भगवान नरसिंह का पूजन किया जाता है। इस दिन भक्त पवित्र स्नान भी करते हैं और इसके बाद में देवता का नारियल पानी और दूध से अभिषेक किया जाता है, जिसके लिए केवल ताजे नारियल का पानी ही इस्तेमाल में किया जाता है। बहुत से लोग इस दिन भगवान गणेश का भी पूजन करते हैं और प्रार्थना करते हैं। कुछ समुदाय में सूर्य के सिंह राशि से कन्या राशि में प्रवेश करने तक अर्थात एक माह तक विशेष पूजन किया जाता है। इस दिन सूर्यदेव की पूजा का खास महत्व है, क्योंकि सूर्यदेव को सिंह राशि का स्वामी माना जाता है। तो आइए अब बात करते हैं सिंह संक्रांति पर देसी घी खाने के क्या फायदे हैं या क्या विशेष महत्व है। गाय का घी आयुर्वेद में और उसमें भी विशेष रूप से चरक संहिता के अनुसार काफ़ी पवित्र और शुद्ध माना जाता है। सूर्य संक्रांति के दिन जो भी व्यक्ति घी का सेवन करता है तो ऐसा माना जाता है कि उसके बल, बुद्धि, ऊर्जा और याददाश्त में वृद्धि होती है। इसके अलावा गाय का घी वसावर्धक होता है, जिसका सेवन करने के बाद व्यक्ति को वात, पित्त, कफ दोष जैसी परेशानियां नहीं होती है या उससे राहत मिलती है। सिंह संक्रांति के दिन गाय का घी खाने से शरीर से विषैले पदार्थ निकल जाते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार सिंह संक्रांति से लगभग एक महीने तक सूर्यदेव को नित्य जल चढ़ाना चाहिए, अर्घ आपको देना चाहिए सूर्य के मंत्र से, जो कि ओम घृणी सूर्याय नमः है, या फिर आप गायत्री मंत्र से भी सूर्य को अर्घ दे सकते हैं। Singh Sankranti 2024 का पुण्य समय काल क्या है? 16 अगस्त 2024 को दोपहर बारह बजकर के पच्चीस मिनट से शाम को छह बज के उनसाठ मिनट तक सिंह संक्रांति का पुण्यकाल रहेगा। महापुण्यकाल शाम को चार बज के अड़तालीस मिनट से शाम को छह बज के उनसाठ मिनट तक रहेगा। इस समय काल का विशेष रूप से आप लाभ उठा सकते हैं। Singh Sankranti 2024 में स्नान दान क्या करें? तो सिंह संक्रांति के दिन स्नान और दान पुण्य काल में शुरू हो जाएगा। इस दिन स्नान के बाद में सूर्यदेव की पूजा करें। उसके बाद में सूर्यदेव से वस्तुएं जुड़ी हुई है, जैसे गेहूं, लाल वस्त्र, लाल फल, तांबा, गुड़ आदि का दान कर सकते हैं।
सिंह संक्रांति मनाने का तरीका क्या है? सिंह संक्रांति के दिन लोग कई तरह के पकवान बनाए जाते हैं, जिसमें दाल की भरवा रोटी, सा खीर या गाबा को प्रमुख माना जाता है। मान्यता है कि दाल की भरवा रोटी के साथ घी का सेवन किया जाता है। एक रोटी को बेटू रोटी भी कहा जाता है और उड़द की दाल पीसकर पीठा बनाया जाता है और उसे पकाकर घी से खाया जाता है। अरबी नाम की सब्जी के खिले पत्तों की सब्जी रोटी के साथ में खाने के लिए बनाई जाती है। इन पत्तों की सब्जी को गाबा कहा जाता है और इसके साथ ही समाज के अन्य वर्ग जैसे वस्तुकार, शिल्पकार, दस्तकार, लोहार, बढ़ई द्वारा हाथ से बने हुई जो वस्तुएं होती है उनको तोहफे के रूप में भेंट किया जाता है। इन सामग्री को तोहफों के रूप में भेंट के रूप में देने की परंपरा को ओलगी कहा जाता है, इसीलिए सिंह संक्रांति को ओलगी संक्रांति भी कहा जाता है। सिंह के सूर्य संक्रांति का बाजार पर क्या प्रभाव होगा? सूर्य के इस गोचर में देश की कमान पूरी तरह से सरकार के हाथों में होगी। अब पड़ोसी देशों या किसी भी तरह के बाहरी खतरे या दुश्मनों से निपटने के लिए आपके नेता कोई साहसिक कदम उठा सकते हैं। इस गोचर में फैशन इंडस्ट्री सफलता की ऊंचाइयों को छू सकती है। मार्केटिंग, ग्राफिक डिजाइन और फैशन साथ कम्युनिकेशन जैसे कम्युनिकेशन और संचार जैसे क्षेत्रों में प्रगति देखने को मिलेगी। इसके अलावा फिल्म इंडस्ट्री और म्यूजिक इंडस्ट्री के भी चमकने के आसार बनेंगे। भारत में रिसर्च और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में ग्रोथ देखने को मिलेगी। देश के मेडिकल सेक्टर और इंफ्रास्ट्रक्चर में प्रगति और सुधार देखने को मिलेगा और देश की जनता को भी इसका फायदा होगा। सूर्य के इस गोचर से केमिकल, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री, चाय और कॉफ़ी उद्योग, स्टील इंडस्ट्री, एल्युमिनियम, साथ ही वुलन मिल्स के शेयर बाकियों की तुलना में अच्छा परफॉर्म करेंगे। ऑप्टिकल और ग्लास इंडस्ट्री का मार्केट ग्रोथ भी बढ़ने के संकेत है। वहीं दूसरी ओर जो अब टेक्सटाइल इंडस्ट्री, परफ्यूम और cosmetic industry, computer software, technology, IT sector में कुछ मंदी का दौर भी दिखाई दे सकता है। तो ये था सूर्य के सिंह राशि में आने से जो आपकी इंडस्ट्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा। आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने ये आपको एक गोचर फल बताया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में इस गोचर फल को और सटीकता से जान सकते हैं, क्योंकि जन्म कुंडली आपकी अपनी है और आपकी अपनी बर्थ डिटेल से ही बन सकती है। लेकिन जब जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो, तो अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर कराना चाहिए, समय समय पर कराना चाहिए। वर्ष में एक बार आपको कुंडली विश्लेषण कराने की परंपरा एक बार का से डाल देनी चाहिए, क्योंकि समय यदि आने वाला अच्छा है, बहुत पॉजिटिव है, तो आपका साहस बढ़ जाएगा, डेयरिंग बढ़ जाएगी और प्लानिंग के साथ में आप समय काल का फायदा उठा सकते हैं। वहीं यदि आने वाला समय नेगेटिव है तो आप नुकसान से बचने के लिए एफर्ट कर सकते हैं और जो नुकसान बचेगा वो आपका फायदा ही होगा।
हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिए कि एक सही परामर्श आपका जीवन बदल सकता है, आपकी राह को सही राह में परिवर्तित कर सकता है। और जो उपाय है, उपाय आपका इन्वेस्टमेंट ही है। यदि आप कोई स्टोन पहनते हैं, कोई कवच पहनते हैं या कुछ और उपाय करते हैं, वो इन्वेस्टमेंट ही कहा जा सकता है। उस इन्वेस्टमेंट से आपकी ज़िंदगी में फ़ायदा और बढ़ेगा, अर्थात आपकी ग्रोथ और बढ़ेगी। तो ऐसे में जब आपको अपनी कुंडली विश्लेषण कराना है, स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क स्थापित करना है या फिर व्हाट्सएप नंबर जो दिए हुए हैं उस पर आपको मैसेज ड्रॉप करना है। हमारे टीम मेंबर्स आपसे संपर्क करेंगे और आपकी टेलीफोनिक कंसल्टेंसी या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से आपसे बात करवाने का माध्यम बनेंगे। जो भी आपके प्रश्न है, जो भी आपकी जिज्ञासा है, जो भी आपके डाउट्स है, आप उन्हें एक पन्ने पर लिख लें ताकि आप भूलें नहीं, और जब बात हो तो उन सारी बातों का, सारी समस्याओं का डिस्कशन करें या विचार विमर्श करें, और जो भी उपाय होंगे वो आपको लिखित रूप में भी मिलेंगे और साथ ही साथ उपाय पर डिस्कस भी करेंगे। मैं हमेशा कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।